कहानी शेर और चूहा। एक बार एक जंगल में एक शक्तिशाली शेर रहता था और वहीं एक चूहा भी था। शेर अपने गुफा में आराम कर रहा था। जंगल के राजा के रूप में एक भयानक जानवर था, जिससे बाकी सभी जीव बहुत भयभीत रहते थे। किसी भी प्राणी की कभी भी उसके पास जाने की हिम्मत नहीं थी, विशेष रूप से तब जब वह सो रहा हो, क्योंकि जब वह सो रहा होता था उस समय वह बहुत गुस्सा हो जाता था। तभी उसके पास से एक चूहा गुजरा और वह शेर को देखकर खुश हो गया। वह सोते हुए शेर को परेशान करने और उस पर उछल कूद करने लगा। चूहे को इसमें काफी मजा आने लगा, लेकिन थोड़ी देर में शेर की नींद खुल गई। शेर ने चूहे को अपने पंजे में दबा लिया और गुस्से से चूहे की तरफ देखने लगा। शेर चूहे को मारने का विचार कर ही रहा था कि तभी चूहा गिड़गिड़ाने लगा। चूहे ने कहा, महाराज मुझे माफ कर दीजिए, मेरा मतलब आपको जगाना नहीं था। मैं तो केवल आपके शरीर को मुलायम जगह समझकर खेल रहा था। मुझे नहीं पता था कि आपकी नींद खराब हो जाएगी। कृपया इस बार मुझे माफ कर दीजिए, आगे ऐसा कभी नहीं होगा। यह सुनकर शेर को चूहे पर दया आ गई और उसने चूहे को आज़ाद कर दिया। आज़ाद होते ही चूहे ने कहा, धन्यवाद महाराज, आपने मुझे प्राण दान दिए हैं। मैं यह हमेशा याद रखूँगा और अगर कभी आपको मेरी सहायता की आवश्यकता हुई तो मैं आपकी मदद ज़रूर करूँगा। यह सुनकर शेर मन ही मन मुस्कुराया और सोचने लगा कि इतना छोटा सा प्राणी आखिर मेरी क्या सहायता कर सकता है, और उसने चूहे को जाने दिया। कुछ समय बाद ही जंगल में शिकारी आए। शिकारियों ने जंगल में जाल बिछाया हुआ था जिसमें शेर फंस गया। वह खुद को बचाने के लिए जोर से दहाड़ मारने लगा। शेर की दहाड़ सुनकर चूहा शेर के पास आया। चूहे ने देखा कि शेर तो जाल में बुरी तरह फंसा हुआ है। फिर चूहे ने अपनी नुकीली दांतों से जाल को काटने की सोची, और वह शुरू हो गया। उसने अपनी नुकीली दांतों से जाल को काट दिया और शेर आज़ाद हो गया। और फिर शेर को अपनी सोच पर पछतावा होने लगा कि वह चूहे को कितना छोटा समझ रहा था, लेकिन उसी छोटे चूहे ने आज उसकी जान बचाई। शेर ने चूहे को धन्यवाद कहा और दोनों साथ अच्छे दोस्त बन गए और खुशी से रहने लगे। सीख हमें इससे कि मुसीबत के समय दूसरों की सहायता करनी चाहिए और कभी भी किसी को अपने से छोटा या कमज़ोर नहीं समझना चाहिए। समय आने पर वह ही काम आता है। कि मुसीबत।